Good morning dear students. Today we will continue with chapter Mughal Empire. In previous class I had already explained you who laid down the foundation of Mughal Empire in India. मैंने आपको पिछली क्लास में पढ़ाया था कि बाबर जो थे उन्होंने ही हमारे देश भारत में Mughal empire की नींव रखी, ठीक है। और उसके बाद हुमायूं, अकबर, इस प्रकार जो आगे उनके शासक हुए हमारे देश में मुगल साम्राज्य की बागडोर संभाली, ठीक। औरंगजेब, उसके बाद बहादुर शाह जफ़र जो सबसे लास्ट मुगल रूलर थे। अब हम आगे कवर करेंगे मुगल आर्किटेक्चर के बारे में, okay, their policies, administrative policies के बारे में, ये सब अब हम कवर करेंगे। Taj Mahal, Taj Mahal Agra. It was built on the bank of Yamuna at Agra by Shah Jahan in memory of his beloved wife Mumtaz. तो ये जो आगरा ताजमहल है वो आगरा में स्थित है। उसे किसने बनाया? Mughal empire शाहजहां ने अपने वाइफ मुमताज की याद में बनाया था। Ustad Isa was the architecture who design the monument. तो इस मॉन्यूमेंट को जो डिज़ाइन किया था उसका नाम था Ustad Isa. Its work started in 1631 and was completed in 1653. तो इन्होंने जो ये वर्क स्टार्ट किया था ताजमहल बनाने का 1631 को स्टार्ट किया और लगभग 1653 को ये कंप्लीट हुआ। It's entirely made up of pure white marble. अब सबसे बड़ी इस ताजमहल की खासियत, यह प्योर वाइट मार्बल से बना हुआ है। It has a high raised platform, और इसको बनाने से पहले एक प्लेटफॉर्म बनाया गया बड़ा सा, ठीक, और उसके ऊपर ये ताजमहल स्ट्रक्चर खड़ा किया गया। देर आर फोर मिनारेट्स, और इसके आजू बाजू में चार स्तंभ या मीनारें है। Okay, it has a huge central bulbous marble dome look like the inverted lotus. तो ये गुंबद, इसके बीच में बड़ा सा गुंबद बना हुआ है। The outer wall and inner wall are richly decorated. तो इस ताजमहल को खाली वाइट मार्बल से नहीं बनाया गया, इसके अंदर और बाहरी दीवारों को सुंदर नक्काशी के द्वारा सजाया गया था। It has a grave of the Shah Jahan and his wife. तो ये जो ताजमहल है एक मकबरा भी बोल सकती है इसे, जो शाहजहां ने अपनी वाइफ की याद में बनाया था और शाहजहां की मौत के बाद उसे भी यही ताजमहल में दफना दिया गया था। Okay, and is reported as one of the wonder of the world. तो इसे एक वन ऑफ द वंडर भी कहा जाता है हमारे विश्व का। ओके, Now let's we see the about Jama Masjid. Jama Masjid Delhi. It was built by Shahjahan during the period 1650-56. तो इसे जामा मस्जिद जो है शाहजहाँ ने 1650 और से लेकर 56 के बीच में बनाया था। It has the biggest mosque in India. ये हमारे भारत की सबसे बड़ी मस्जिद है। It has a huge raised platform. तो उस समय के जितने भी आर्किटेक्चर वर्क होते थे वो खासकर प्लेटफॉर्म पहले बनाया जाता था, फिर उसके ऊपर इस प्रकार की बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन वर्क किया जाता था। Okay, there are the three gateway, north, south and the highest and the largest east. तो इसमें तीन दरवाजे हैं, नॉर्थ, साउथ और ईस्ट की तरफ। जो ईस्ट का दरवाज़ा है वो सबसे बड़ा दरवाज़ा है, गेट है। Was exclusive used by the emperor to enter the mosque. और इस जो ईस्ट साइड का जो गेट है उसका उपयोग राजा या शाहजहाँ द्वारा किया जाता था मॉस्क्यू में आने के लिए। It has 11 acres, one huge central arch with the five smaller arcs. तो ये सेवन इलेवन आर्चेस है इसके, जिसमें जो है वन ह्यूज है जो बीच में स्थित है और बाकी सब उसके मुकाबले में थोड़ी छोटी है। It has a huge courtyard which can accommodate the thousands of the people at the time of prayer. इसका वो एक बहुत बड़ा आंगन है या कोर्टयार्ड है जिसमें एक बार में हजार व्यक्ति एक साथ नमाज पढ़ सकते हैं। It has a two minarets forty metre high. This minarets are divided into the three stages. तो इसके दोनों तरफ जो है दो ऊंची ऊंची मिनरेट्स है, मीनार है, जो तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है। ठीक। It has a three domes, a huge central dome with the two smaller domes, left right hand side. ठीक। तो जैसे मैंने आपको पहले बताया, जो सबसे बड़ा डोम है वो सेंट्रल में है और उसके आजू बाजू लेफ्ट और राइट में दो छोटे छोटे डोम और है। Okay, now Red Fort Delhi. Red Fort, it was built by Shahjahan during the period 1639-48। तो ये देखिए जो रेड फोर्ट है उसे भी शाहजहाँ ने बनाया, इसे 1639 और 48 के बीच में बनाया गया था। ठीक है। It's built it when the decided to shift his capital from Agra to Delhi. ये कब बना, बनाया गया? जब Mughal empire ने यह सोचा कि जो आगरा की क्या है, आगरा में उनकी कैपिटल हुआ करती थी उसे दिल्ली शिफ्ट कर दिया जाए। ठीक है। It was made up of red sand stone and marble. तो इसमें जो वर्क यूज, जो मटेरियल यूज हुआ है वो है एक मार्बल और red sand stone.
It has a massive walls around it. तो इसके ये चारों तरफ एक ऊंचे दीवारों से घिरा हुआ है। It has a two eastern and western gateway. इसमें भी दो गेट है, एक ईस्ट तरफ और एक west side. Western gateway called Lahori gate was used by the emperor and the eastern gate was was used by the people. तो देखिए जो वेस्टर्न गेट है उसे लाहौरी गेट कहा गया है और उससे जो राजा है, ठीक है, वो लाल किले में एंटर करता था और उसके बाद का जो गेट है वो कॉमन पर्सन्स के लिए था। Now after that let's we सब discuss about the policy, administrative policy of the Akbar. Akbar's Mansabdari system. Akbar created an imperial service based on the merit and graded it according to the military rank. This system was called as a Mansabdari system. Mansabdari system तो एक प्रकार से ये हम कह सकते हैं कि अकबर ने उस समय एक ऐसा सिस्टम क्रिएट किया था जिसका नाम उसने मनसबदारी दिया था, जो उसके आर्मी में रैंक के हिसाब से दिया जाता था। The lowest rank was ten and the highest rank was five thousand for the nobles. तो जो उसमें सबसे लोएस्ट जो ग्रेड होता था वो था was the ten and the highest rank was five thousand for noble. Princess receive the rank of seven thousand. और जो राजकुमार होते थे, मतलब राजा के जो बेटे होते थे नवाब, तो उस समय उनको सेवन थाउजेंड रैंक दिया जाता था। Emperor directly appointed the mansabdar. तो ये पूरी शक्ति कौन किसे मनसबदार नियुक्त करना है, ये राजा इस प्रकार की पावर अपने हाथ में रखता था। There were paid in cash and not in a land grants. तो इन्हें सैलरी दी जाती थी राजा के द्वारा, ठीक है, और जो लैंड ग्रांट कर दी दी वो उस प्रकार का सिस्टम नहीं था। Out of his salary mansabdar were expected to maintain the quota of horses, mules, elephants and carts. तो देखिए सैलरी के अलावा जो मनसबदार रहते थे जिनकी हाई रैंक होती थी उन्हें हॉर्सेस, एलिफेंट रखने की इजाज़त मिली हुई थी। The Mansabdar acted as a military commander and civil administration. This state wasn't a heredity. तो देखिए जो मैं जो मनसबदारी सिस्टम थी वो एक्ट करते थे। Now the Akbar's Rajput policy. Akbar Rajput policy was one of the greatest achievement. He entered into the marriage alliance with the Rajput. अब हम अकबर की राजपूत की जैसे मैंने बात की कि उसकी कुछ पॉलिसीज थी, तो राजपूत के साथ उसके जो संबंध थे, जो उस समय राजपूत जो थे हमारे भारत में, उनके साथ अकबर की जो पॉलिसी थी एक दोस्ताना थी। उन्होंने वहाँ के कई से राजकुमारियों के साथ उन्होंने शादियाँ भी की थी। He entered into the marriage alliance with the Rajput. Bahram the ruler of Amber married his daughter to Akbar. तो इसी प्रकार अंबर जो रूलर थे अंबर राज के, उन्होंने अपनी बेटी अकबर को दी थी। अकबर ने उनसे मैरिज की थी। He gave religious freedom to his wife who followed Hinduism. तो मैंने जैसे आपको स्टार्टिंग में बताया था कि अकबर एक महान राजा थे। क्यों? क्योंकि उन्होंने उस समय जब वो राज करते थे, उन्होंने अपने राज्य के सभी व्यक्तियों को आज़ादी दी थी कि वे जो धर्म मानते हैं उसे फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, उनके ऊपर कोई बंदिश या प्रेशर नहीं डाला गया था कि आप इस्लाम धर्म को मानिए। ठीक है, तो वो जिस धर्म को बिलोंग करते थे उसी धर्म को वो फॉलो कर सकते थे। This policy ended and hold enmity between the Rajput and Mughals. तो इस प्रकार के पॉलिसी के कारण जो राजपूत पहले मुगल के के साथ दुश्मनी रखते थे, धीरे धीरे अकबर के व्यवहार के कारण उन्होंने इस दुश्मनी को भुला दिया। He placed Rajput in a Mughal government. This greatly help him to achieve the success. यहाँ तक कि जो अकबर थे उन्होंने अपने कोर्टयार्ड में, मतलब राज्यसभा में, बहुत से राजपूतों को अच्छे पोस्ट ऑफर किए, जिससे उनको राजपूत के साथ संबंध सुधारने का और अच्छा मौका मिला। Now let's we talk about the social reform. तो ये थी उनकी अभी तक हमने जो पढ़ी, मुगल आर्किटेक्चर के बारे में पढ़ लिया, उनकी एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसी के बारे में पढ़ लिया। अब बात करते हैं सोशल रिफॉर्म्स के बारे में। He stop the practice of sati. However allowed those women who committed the sati on their own free will. तो जैसे मैंने बताया कि जब अंग्रेज थे हमारे देश में तो उन्होंने भी कोशिश की भारत में सती प्रथा रोकने की। वैसे ही जो Mughal empire के राजा थे अकबर, उन्होंने भी उस समय कोशिश की सती प्रथा रोकने की, पर उन्होंने फोर्सफुली इसे अप्लाई नहीं किया। कारण उस समय हिंदुओं में ये सती जो सती प्रथा थी बहुत चलन में थी, तो उन्होंने फ्री हैंड किया था कि जिन्हें जो लेडी या वुमेन अपने हस्बैंड के साथ सती होना चाहती है तो उनको रोका नहीं जाएगा। Akbar promoted the widow remarriage. यहाँ तक कि अकबर ने विडो रीमैरिज को भी प्रोत्साहन दिया। He stop the pilgrim tax which non Muslim had to pay. यहाँ तक कि उन्होंने जो हमारे हिंदू दर्शनार्थी तीर्थ के लिए जाते थे, टैक्स लिया जाता था उनसे, तो ये भी ख़त्म कर दिया। मतलब अब कोई भी हिंदू या दूसरे धर्म का व्यक्ति अपने तीर्थ स्थल जा रहा हो दर्शन करने, तो उनसे टैक्स नहीं लिया जाता था। He raised the age of marriage of fourteen for the girls and sixteen for the boys. यहाँ तक कि उन्होंने उस समय जो शादी की उम्र थी लड़कियों की फोर्टीन कर दिया और लड़कों के लिए sixteen year. He was against the polygamy. Akbar followed the policy of religious tolerance. तो अकबर को इतना महान इसलिए कहा जाता क्योंकि उन्होंने कभी भी किसी एक धर्म को महत्व नहीं दिया। उन्होंने सभी धर्म को बराबर महत्व देने की कोशिश की, जिसमें उन्होंने अधिकतर कामयाबी मिली। Now let's see about the educational. He revised the educational syllabus and focused more on the moral science, mathematics, agriculture, geometry, logic and history. तो उन्होंने बहुत से शिक्षा पद्धति में बदलाव किए। उनका अधिकतर ध्यान रहता था जो सब्जेक्ट थे उस समय, उन्होंने जो इस पर ज़्यादा फोकस किया mathematics, agriculture, geometry like that. If a rich man died without heir then that amount was used by the government to develop the educational institute. तो यहाँ तक कि जैसी हम बात करते हैं अंग्रेज़ों के समय जो लॉर्ड डलहौजी जी डलहौजी ने हड़प नीति लाई थी कि अगर कोई राजा बिना संतान के मर जाता था तो उसकी राज्य को अंग्रेज हड़प लेते थे, परंतु यहाँ अकबर ने उल्टा किया। किस प्रकार से किया उसने? उन्होंने अगर कोई शासक बिना अपने हायर या सन या कोई जिम्मेदार व्यक्ति को राज्य का संभालने दिए बिना ही अगर उसकी मृत्यु हो जाती थी, तो उस समय जब अकबर राजा थे, शासक थे, तो क्या करते थे, उसकी राज्य की संपत्ति को, पैसों को एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में यूज़ करते थे, स्कूल ओपन करने के लिए, टीचर अपॉइंट करने के लिए, इस प्रकार से। Scholarships were provided to the students. यहाँ तक कि वे अच्छे स्टूडेंट्स को, ब्रिलियंट स्टूडेंट्स को अपनी तरफ से स्कॉलरशिप भी प्रोवाइड करते थे ताकि वो आगे की एजुकेशन कंटिन्यू करे। Girls were allowed to go to the school. सोचिए उस समय, आज भी हम अगर आप देखेंगे कई जगहों पे लड़कियों को स्कूल नहीं जाने दिया जाता, परंतु आज से कई साल पहले जब हमारे देश में मुग़ल का शासन था या हम ये कहें अकबर जब शासक कर रहे थे, तो उन्होंने स्कूल फॉर the गोल, मतलब कि गर्ल्स को स्कूल जाना के लिए भी अलाउ किया था, परमिशन दिया था। Now let's we see the post during the Akbar reign. Chief Qazi, highest judicial officer. तो उन्होंने अपने एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम में बहुत से पोस्ट या व्यक्तियों को अपॉइंट किए थे अलग अलग पोस्ट पे, जिसके ज़िक्र हम अब यहाँ करेंगे, जिसके बारे में हम यहाँ बात करते हैं। Chief Qazi, highest judicial officer, मतलब कि ये एक प्रकार से हम कह सकते हैं जज, जैसे आज सुप्रीम कोर्ट में जज होता है या हाई कोर्ट में, वैसे ये जज थे। Diwan e Ashraf, head of the land revenue department, तो इनका काम था लैंड रेवेन्यू कलेक्ट करना। Diwan, head of all the finance department, Diwan, दीवान का काम क्या था, जो लैंड रेवेन्यू से जो भी पैसा या इनकम आए तो उसे अलग-अलग डिपार्टमेंट को देना है। जैसे आर्मी डिपार्टमेंट होती थी, एजुकेशन डिपार्टमेंट होता था, उसको उन पैसों को डिस्ट्रीब्यूट करके सही तरीके से उपयोग करने के लिए प्रेशर देना। Mir Bakshi, head of the military pay and accounts office, तो देखिए हेड ऑफ मिलिट्री होता था और साथ ही साथ वो अपने सोल्जर्स को सैलरी भी देता था। Khan e Sam, head of the imperial household department. Daroga e Topkhana, head of artillery, मतलब कि इनका काम होता था आर्टिलरी, मतलब कि उस समय सैनिकों के द्वारा जो वेपन यूज़ किए जाते थे उसकी देख रेख करना, उसको मेंटेन करना, like that. Mir Arz, head to look after the petitions, तो मीर अर्ज का काम था कि व्यक्तियों के द्वारा जो शिकायत की जाती थी उसको आगे फॉरवर्ड करना, उसको ध्यान से पढ़ना और समाधान निकालना। Okay, now let's we see the fall Mughal empire. The great Mughal which began in 1526 with the Babur ascension to throne ended with the death of Aurangzeb in 1707. तो देखिए Mughal empire जो एक बहुत स्ट्रांग और उस समय का सबसे ताकतवर Mughal empire था, जिसकी नींव बाबर ने 1526 को रखी, वो एंडेड हो गया 1707 को। जो क्यों, इस बीच बहुत से जो मुगल रूलर के द्वारा लड़ाई लड़ी गई थी उसमें उनको हार का सामना करना पड़ा था, बहुत से उनका इकोनॉमिक लॉस हुआ, सोल्जर्स मारे गए थे। और एक सबसे बड़ी बात, जो लास्ट Mughal empire जो थे वो बहादुर शाह ज़फ़र, वो उतने स्ट्रांग नहीं थे, ठीक है, बाकी मुगल एम्पायरों की तरह। और औरंगजेब जो था वो एक आखिरी शासक था जो एक ताकतवर शासक कह सकते जिसे, पर उसकी मौत के बाद जब बहादुर शाह ज़फ़र राजा बने, शासक बने, तो उस प्रकार के वो नहीं थे, पावरफुल नहीं थे, ठीक। एंडेड हो गया 1707 को। Aurangzeb death mark the end of the era in Indian history when Aurangzeb died. The empire of the Mughal were largest in India. Yet within about the 50 years of his death, the Mughal Empire disgraded. Aurangzeb death was followed by a war of succession among the three sons. It ended in the victory of the eldest son, Prince Muazzam.
And the 65 years old prince ascended the throne. तो इस प्रकार से जो लड़ाइयाँ थी आखिरी आखिरी की, औरंगज़ेब के तीनों बेटों के बीच में लड़ाई हुई, ठीक है, वो आपस में ही लड़ भी रहे, ठीक है, औरंगज़ेब की उसमें मृत्यु भी हो गई इस बीच। तो इस प्रकार से बहुत से रीज़न है जो बताया गया है कि औरंगज़ेब के बाद या Mughal empire किस प्रकार डिक्लाइन हुआ। Okay, the chapter is completed. Thank you.